हेलो फ्रेंड हम फिर से लेखे आगे आप लोगों के एक साम कहानी एक समय की बात है एक बहुत ही नटकट पड़ी थी वह पूरी दुनिया देखना चाहती थी या सोचकर वह अपने सबी लोगों से अलग हो गई वह हर दिन बहुत दूर दूर तक जाती और नए लोग वा नई दुनिया देखती थी एक दिन वह उड़ती हुई एक घर के पास पहुची वहाँ पर वह खिरकी के पास छिप गई उसने देखा उस घर में एक लड़का अपनी मा से जित कर रहा था इसे परी देखना है उसकी म ने उसे समझा रही थी कि परीया सिर्थ आसमान में रहती हैं जब आसमान पूरी तरह से साफ हो जाए तब तुम उसे देख सकते हो अभी रात हो गई है सो जाओ और सुबा जब आसमान साफ हो गया तो परी को देख लेना मा की बात सुनकर वह लड़का सोने लगता है लेकि उसे नीन नहीं आती है तभी खिलकी पर उसे नटकट परी दिखाई देती है वह उसे घर के अंदर ले आता है उसने देखा वह नटकट परी बहुत ही छोटी है दोनों साथ में खेलने लगते हैं नटकट परी उसे अपना जादू दिखा रही थी और वह लड़का भी खुश होकर नाज़ता तभी लड़के के कमरे इस